अत्प्राधानिक रहस्यम विनियोगह ओम अस्य श्री सप्षती रहस्यत रहस्य त्रियस्य नारायन रिशिर नुष्टुप्छंदाय महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वयो देवता यतुत्फलाप्तियर्थ जपे विनियोगह उस अप्षती के इन तीनों, रहेसियों के नारायन रिशी, अनुष्टुप छंद तथा महाकाली, महालक्ष्मी एवं महासरस्वती देवता हैं, शास्तो, फलकी प्राप्ति के लिए जप में विनियोग होता है, राजोवाच भगवन अवतारा में चंडिका यस्त्व्योदि अतेशा, प्रकृतिन ब्रमा प्रधान वक्तुमरहसी एक राजा बोले भगवन, आपने चंडिका के अवतारों की कथा मुझ से, कही, ब्रमा, अब इन अवतारों की प्रधान प्रकृती का निरूपन कीजिए एक आराध्यम यन्मया देव्या, स्वरूप यान्च द्विज विधना ब्रूही सकला यथावत प्रनत्स्यों में दो द्विज श्रेष्ट, मैं आपके चरणों में पड़ा। हूँ, मुझे देवी के जिस स्वरूप की और जिस विधी से आराधना करनी है, वो सब यथार्थ रूप से बतलाईे। किन्तु तुम मेरे भक्त हो, इसलिए तुमसे न कहने, योग्या मेरे पास कुछ भी नहीं है तीन सर्वस्याध्या। मूर्धनी पांच राजन, वे अपनी चार भुजाओं में मातोलुंग, बिजोरे का फल, गदा, खेट, धाल, एवं पानपात्र। और मस्तक पर नाग, लिंग तथा योनी, इन वस्तूओं को धारन करती हैं। पांच तप्तकांचन वर्नाभा, तप्तकांचन भूशना, शून्यम तदखिल स्वेन पूर्यामास तेजसा छे तपाये हुए सुवर्ण के समान उनकी कांती है। तपाये हुए सुवर्ण के ही उनके भूशन है, उन्होंने अपने तेज से इस शून्य जगत को परिपूर्ण किया है। छे शून्यम तदखिल लोक्म विलोक्य परमेश्वरी, बभार परम रूप तमसा केविलेन ही साथ परमेश्वरी महालक्ष्मी ने इस सम्पूर्ण जगत को शून्य देखकर केवल तमोगुन रूपा उपाधी के द्वारा एक अन्य उतक्रिष्ट रूप धारन किया। साथ सा भिन्नान जन्सन काशा दनिश्टरान कि अवरानना, विशाल लोचना नारी बभूव तनुमध्यमा आथ वव रूप एक नारी के रूप में प्रकट हुआ, जिसके शरीर की कांती निखरे हुए काजल की भाती काले रंग की थी, उसका श्रेष्ठ मुख। दाडों से सुशोभित था, नेत्र बड़े, बड़े और कमर पतली थी, आथ खडगपात्र शिराखे टल्म क्रच्च तुर्भुजा, कबंध हारम शिरसा बिभराना ही शिरह स्रजम नौ उसकी चार भुजाएं, धाल, तलवार, त्याले और कटे हुए मस्तक से सुशोभित थी, वो वक्ष, स्थल पर कबंध, धर, की तथा मस्तक, पर मुंडों की माला धारन किये हुए थी, नौसा प्रोवाच महालक्ष्मी तामसी प्रमदोत्तमा, नाम कर्म चमे, मातर देही तुभयम नमो नमह दस इस प्रकार प्रकट हुई स्त्रियों में श्रेष्ट तामसी द प्रमदोत्तमा, ददामी तव नामानी यानि कर्मानी तानी ते ग्यारा तब महालक्ष्मी ने, स्त्रियों में श्रेष्ट उस तामसी देवी से कहा, मैं तुम्हे नाम प्रदान करती हूँ और तुम्हारे जो, जो कर्म हैं, उनको भी बतलाती हूँ, ग्यारा महामाया महाका त्रिशा, निद्रा, त्रिश्ना, एक वीरा, कालरात्री तथा दुरत्यया, बारा इमानी तव नामानी प्रतिपाध्यानी कर्म भेह, एबेह कर्मानी ते ज्यात्वा, योधी ते सोशनु ते सुखम तेरा ये तुम्हारे नाम हैं, जो कर्मों के द्वारा लोक में इन नामों के द्वारा तुम्हारे कर्मों को जानकर जो उनका पाठ करता है वो सुख भोगता है। नामा निस्याई चासा ददो पंद्रा वो श्रेष्ठ नारी अपने हाथों में अक्षमाला, अंकुष, वीनाथ्था पुस्तक धारन किये। इदगर्भा और धीश्वरी, बुद्धि की स्वामिनी, ये तुम्हारे नाम होंगे 16 अधोवाच। महालक्ष्मी महाकाली सरस्वतीम, युवा जनतां देव्यों मिथुने स्वानुरूपतह सत्रा तदनंतर महालक्ष्मी ने महाकाली और महासरस्वती से कहा, देवियो, तुम दोनों अपने, अपने गुणों के योग्यस्त्री, पुरुष के जोडे उत्पन करो, सत्रा इत् पहले स्वयम ही स्त्री, पुरुष का एक जोडा उत्पन किया, वे दोनों हिरन्य गर्भ, निर्मल ज्यान से संपन्न, सुन्दर तथा कमल के आसन पर विराजमान। थे, उनमें से एक स्त्री थी और दूसरा पुरुष 18 ब्रह्म विधे विरिन चेती धातरित्याह तम नर्म, पदमे कमले लक्ष्मी त्याह माता चतान स्त्रियम 19 ततपश्चात माता महालक्ष्मी ने पुरुष को ब्रह्मन, विधे, वेरीच, तथा धात, इस प्रकार संबोधित किया और स्त्री को श्री, पदमा, कमला, लक्ष्मी इत्यादी नामों से पुकारा उन्निस महाकाली भारती चा मिथुने स्रिजतह से एत्योरपी रूपानी नामानी चा वदामी ते बीस इसके बाद महाकाली और महासरस्वती ने भी एक एक जोडा उत्पन किया इनके भी रूप और नाम में तुम्हें बतलाता हूँ बीस नीलकंठम रक्तबाहू श्वेत आंगर चंद्रशेखर जन्यामास पुरुष महाकाली सिता स्त्रियम 21 महाकाली ने कंठ में नील चिनह से युक्त, लाल भुजा, श्वेत शरीर और मस्तक पर चंद्रमा धारन करने वाले पुरुष को तथा गोरे रंकी स्त्री को जन्दिया 21 सरुद्रह शंकरह स्थानु कपदी च त्रिलोचन आए, त्रही विद्या कामधेनु सा स्त्री भाशाक्षरा स्वरा 22 वो पुरुष रुद्र, शंकर, स्थानु कपदी और त्रिलोचन के नाम से प्रसिद हुआ तथा स्त्री के त्रही, विद्या, कामधेनु, भाशा, अक्षरा और स्वरा, ये नाम हुए 22 सरस्वती स्त्रियम गोरी कृष्ण च पुरुष नरिप, जन्यामास नामानी तयोरपी वदामी 23 राजन, महासरस्वती ने गोरे रंकी स्त्री और श्याम रंके पुरुष को प्रकट किया, उन दोनों के नाम भी मैं तुम्हें बतलाता हूँ 23 विश्णूर, कृष्णू, हरिशीकेशो, वासुदेवो, जनार्धन, उमा, गोरी, सती, चंदी, सुन्दी, सुभगा, शिव 24 उनमें पुरुष के नाम विश्णू, कृष्ण, हर्शीकेश, वासुदेव और जनार्धन हुए तथा स्त्री उमा, गोरी, सती, चंदी, सुन्दरी, सुभगा और शिवा, इन नामों से प्रसिद हुई 24 एवं युवत्या सद्याह पुरुषत्वं प्रपेदिरे, अश्यन्ती नेत्रेत्विदो जनाह 25 इस प्रकार तीनों युवतियां ही ततकाल पुरुष को प्राप्थ हुई, इस बात को ज्यान नेत्रवाले लोग ही समझ सकते हैं, दूसरे अज्यानीजन इस रहस्य को नहीं जान सकते 25 ब्रह्मने प्रददो पत्नी महालक्ष्मीन रिप्त्री, रुद्राय गौरी वर्दा वासुदेवायच श्रियम 26 राजन, महालक्ष्मीने त्रई विद्यारुपा सरस्वती को ब्रह्मा के लिए पत्नी रूप में समर्पित किया, रुद्र को वर्दायनी गौरी तथा भगवान वासुदेव को लक्ष्मी देदी 26 स्वर्या सह संभुए, विरिंचोंडम जीजनत, बिबेद भगवान रुद्रस्तद गौरिया सह वीर्यवान 27 इस प्रकार सरस्वती के साथ, सयुक्त होकर ब्रह्माजी ने ब्रमांड को उत्पन किया और परम पराक्रमी भगव भगवान रुदने गौरी के साथ, मिलकर उसका भेदन किया 27 अंदमध्य प्रधान आदी कार्य जातम भूनरिप, महभूतात्मक सर्वम, जगत स्थावर अंगमम 28 राजन, उस द्रमांड में प्रधान, महतत्व, आदी कार्य समूर, पंच महभूतात्मक, समस्थ स्थावर, जगमरूप जगत की उत्पत्ती हुई 28 पुपोष पाल्या मास्तल लिक्ष्मिया सेह केशव, संजहार, जगत सर्वम सेह गौर्या महेश्वश्रह 29 फिर लक्ष्मी के साथ भगवान विश्नु ने उस जगत का पालन, पोशन किया, और प्रलयकाल में गौरी के साथ उस संपूर्ण जगत का संहार किया 29 महालक्ष्मी महाराज, सर्वसतव महिश्वरी, निराकाराचा साकारा सैव, नाना विधान भुत, 30 नामांतरर निरुप्येशन नामना नानेन, केंचित ओम 31 इती प्राधानिकल रहस्यम संपूर्णम, महाराज, महालक्ष्मी ही सर्वसत सब मही तथा सब सत्वों की अधिश्वरी हैं, वे ही निराकार और साकार रूप में रहकर नाना प्रकार के नाम धारन करती हैं, 30 सगुनवाचक सत्य, ज्यान, चित, महामाया आदी नामांतरों से इन महालक्ष्मी का निरुपन करना चाहिए, केवल एक नाम, महालक्ष्मी म से अथ्वा अन्य प्रत्यक्ष आदी प्रमान से उनका वर्नन नहीं हो सकता, 31